ओके, रिसेंट चैप्टर में ओडा ने बहुत कुछ reveal कर दिया है, जैसे 800 ईयर पहले नेफ्रेटारी फैमिली ने celestial Dragon बनने से क्यों मना कर दिया था, नेफ्रेटारी लिली कौन थी, और भी बहुत कुछ। बट जनता का सवाल ये है, जैसे नंबर वन, रिसेंट चैप्टर 1085 में हमने देखा था कि ईमो के अकॉर्डिंग वर्ल्ड गवर्नमेंट ने सारे पोनेग्लिफ कलेक्ट कर लिए थे और नेफ्रेटारी लिली ने सारे रेलिक I mean लाल नीले पत्थर पोनेग्लिफ्स को पूरे वर्ल्ड में स्कैटर कर दिया था। पर लिली ने इतने कम टाइम में सारे पोनेग्लिफ एग्जैक्ट सेम जगह पर फिशमैन आइलैंड में, वानो में और भी जो भी जगह हैं वहां पे एग्जैक्ट सेम जगह पर कैसे पहुंचा दिए, वो भी इतने कम टाइम में। तो जनता का सीधा सवाल यह है, how Lily scatter all poneglyph. और दूसरा सवाल यह है, Nefertari D Lily help Joy Boy to create One Piece. अगर नेफ्रेटारी डी लिली जॉय बॉय की एलाई थी तो क्या उसने One Piece को क्रिएट करने में जॉय बॉय की हेल्प की थी या नहीं? और जनता का तीसरा सवाल यह है, Shanks is the celestial dragon, तो क्या शैंक्स celestial Dragon है? और जनता का चौथा सवाल यह है, how Imu become immortal. Imu Ashwatthama बना कैसे, अमर कैसे हुआ?
भोसड़ी के अमर हैं, चूतिया नहीं है।
हाँ भैया जी।
ओके, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, how Lily scatter all poneglyph. तो One piece chapter 1085 में हमने देखा था ईमो के अकॉर्डिंग वर्ल्ड गवर्नमेंट ने सारे पोनेग्लिफ कलेक्ट तो कर लिए थे, पर क्वीन लिली के कारण सारे पोनेग्लिफ पूरे वर्ल्ड में स्कैटर हो गए थे। पर क्वीन लिली ने इतने कम टाइम में ये सब किया कैसे? अगर लिली एक एक पोनेग्लिफ हर एक जगह पर जाकर खुद से रखती तो उसे बहुत टाइम लग जाता और इसी बीच में लिली को वर्ल्ड गवर्नमेंट आराम से रोक सकती थी। पर लिली ने जैसे तैसे इतने कम टाइम में पोनेग्लिफ को जिस जगह पर पहुंचाना था पहुंचा दिया, पर कैसे? वेल, इसके पीछे एक बहुत अच्छी थ्योरी है, थ्योरी जो कि मुझे लगता है फ्यूचर में सच में सच हो सकती है। पर इसे जानने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, यह वीडियो वीडियो बनाने वाले की कल्पना पे आधारित है, इसमें किसी भी कैरेक्टर के लिए हेट या सब्सक्राइबर की फीलिंग को ठेस पहुंचाने की चेष्टा नहीं की गई है। इसे मनोरंजन की तरह देखें और कमेंट में अपनी बकचोदी जरूर करें। अड़ीगा तो 800 इयर्स पहले वॉइड सेंचुरी के दौरान वानो के कारीगरों से इन अनडिस्ट्रक्टेबल पोनेग्लिफ्स को क्रिएट करवाया था, बट इन्हें एक जगह से दूसरी जगह मूव किया जा सकता है। और शुरू से ही हमें ये लगता था कि जॉय बॉय ही वो पर्सन था जिसने पूरे वर्ल्ड में पोनेग्लिफ को स्प्रेड किया था, बट स्टोरी तो कुछ और ही निकली। चैप्टर 1085 में ईमो के अकॉर्डिंग वर्ल्ड गवर्नमेंट ने पूरी वॉइड सेंचुरी की हिस्ट्री I mean सारे पोनेग्लिफ को सीज कर लिया था। और तभी वर्ल्ड गवर्नमेंट के 20 फाउंडिंग मेंबर ने डिसाइड किया कि हम सब मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करते हैं। तब उन 20 फाउंडिंग मेंबर में से एक थी नेफ्रेटारी लिली एलाबास्टा से, जिसने ऐसा प्रिटेंड किया कि वो वर्ल्ड गवर्नमेंट की एलाय है, बट वो नहीं थी। और वर्ल्ड गवर्नमेंट ने जितने भी पोनेग्लिफ्स को कलेक्ट किया था वो सारे पोनेग्लिफ्स लिली ने पूरे वर्ल्ड में फैला दिए थे। और तब ईमू को पता नहीं था कि लिली डी है, लिली नेफ्रेटारी डी लिली है। ईमू को बिल्कुल नहीं पता था उसके नाम के पीछे ऐसा डी जुड़ा है जो वर्ल्ड गवर्नमेंट के एल लगा देगा फ्यूचर में। और लिली ने पोनेग्लिफ्स का स्प्रेड होना एज अ एक्सीडेंट शो किया था, लेकिन ये ब्लंडर जानबूझ के किया गया था। लिली ने वर्ल्ड गवर्नमेंट के साथ गद्दारी की थी।
काहे झूठ बोल रहे छोड़ तो गद्दारी करबे तोरी बहन के चोदो गद्दारी करबे तोरी बहन का चोदो ये अपनी साथे में खैला।
पर जो भी हो, लिली ने सारे पोनेग्लिफ्स को स्कैटर तो कर दिया था ऑल ओवर the world और ये चीज अननेचुरल है, एक दिन में सारे पोनेग्लिफ्स को स्कैटर करना। इतनी पिद्दी सी लिली ये काम कैसे कर सकती है इतने कम टाइम में? पर एक डेविल फ्रूट ऐसा है जो ये काम एक मिनट में भी कर सकता है, इतने बड़े और भारी पोनेग्लिफ्स को एक मिनट में टेलीपोर्ट कर सकता है। तो मे भी हो सकता है नेफ्रेटारी लिली ओरिजिनल यूजर थी कुमा के डेविल फ्रूट पॉपो फ्रूट की, और लिली ने पॉपो फ्रूट की हेल्प से ही सारे पोनेग्लिफ्स को एग्जैक्ट सेम जगह पर लोकेशन पर पहुंचा दिया था, जैसे कुमा ने स्ट्रॉ हैट्स को पहुंचाया था साबाओडी में। और कुमा और लिली में एक सिमिलैरिटी ये भी है कि दोनों वर्ल्ड गवर्नमेंट के एलाय हैं, पर पीठ पीछे ये लोग वर्ल्ड गवर्नमेंट के दुश्मन हैं। तो अब तो मैं पता चल चुका है कि लिली ने सारे पोनेग्लिफ्स को स्कैटर कैसे किया था। तो question number two, Nefertari D Lily help Joy Boy to create One Piece. अगर Nefertari D Lily original user थी पॉपो फ्रूट की, तो हाँ ये पॉसिबल हो सकता है कि लिली ने जॉय बॉय की हेल्प की थी One piece को क्रिएट करने में, क्योंकि चैप्टर 1072 में वेगा पंक ने बताया था कुमा का डेविल फ्रूट इंटेंजिबल चीजें जैसे पेन, लव, मेमोरीज, इमेजिनेशन जैसी अनटचेबल चीजों को फिजिकल फॉर्म में कन्वर्ट करके स्टोर कर सकता है और किसी को ट्रांसफर भी कर सकता है। जैसे कुमा का मेमोरी से भरा हुआ बबल एग हेड में सालों से रखा है और एग हेड की टेक्नोलॉजी कुछ भी नहीं थी एंशिएंट किंगडम की टेक्नोलॉजी के सामने। और अगर लिली के पास पॉपो फ्रूट था और एंशिएंट किंगडम के पास एडवांस साइंस था and Joy Boy Lily allies थे पास्ट में, तो हाँ ये पॉसिबल है लिली ने जॉय बॉय की हेल्प की होगी One piece को क्रिएट करने में। पर लिली ने कैसे क्रिएट किया होगा One piece, इसे जानने से पहले प्रोफेसर क्लोवर की वो बातें याद करते हैं जब ओहारा कांड हुआ था। प्रोफेसर क्लोवर ने कहा था, why did people of the past engrave text on the heart stone? क्या पास्ट के लोग फ्यूचर के लिए कोई मैसेज डिलीवर करना चाहते थे? Engraving the history on to unbreakable stone and scattering them all over the world. Past history को इन अनब्रेकेबल स्टोन में लिखना और पूरे वर्ल्ड में पोनेग्लिफ्स को फैलाना, क्योंकि they thought that if they had written it on paper और in books the message would destroyed. अगर ये हिस्ट्री पेपर या बुक्स में लिखी जाती तो इसे आसानी से डिस्ट्रॉय किया जा सकता था। और जब इन्हें रियलाइज हुआ कि वर्ल्ड गवर्नमेंट इनको डिफीट कर देगी, तब पास्ट के लोगों ने अपने आइडियाज हिस्ट्री को स्टोन में लिख के आगे पास ऑन कर दिया। पर One piece में दो टाइप के पोनेग्लिफ है, ब्लू और रेड। ब्लू पोनेग्लिफ वो स्टोन है जिसमें हिस्ट्री लिखी है, जैसे फिशमैन आइलैंड वाले पोनेग्लिफ में जॉय बॉय किसी चीज की माफी मांग रहा है। लेकिन रेड पोनेग्लिफ सिर्फ चार हैं जिसमें लाफ टेल तक पहुंचने का रास्ता लिखा है, और जिसने भी रेड पोनेग्लिफ में लाफ टेल का रास्ता लिखवाया है वो इंसान लाफ टेल तक लोगों को क्यों पहुंचाना चाहता है? अगर उसे हिस्ट्री बतानी होती तो वो रेड पोनेग्लिफ में भी लिख सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। और रॉजर्स पायलट ने लाफ टेल में कुछ ऐसा देखा था या महसूस किया था जिससे पूरा क्रू हंसने लगा था, तो उन्होंने वॉइड सेंचुरी के बारे में, the meaning of D, ancient weapons, Wano कैसे कनेक्टेड था वर्ल्ड से पास्ट में, जॉय बॉय के बारे में, और मुझे लगता है ये सब हिस्ट्री लाफ्टेल में लिखी होगी जिसको पढ़ के पूरा क्रू हंसने लगा था। पर वहाँ पर कुछ ऐसा भी होगा जो सिर्फ एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में ही अनलॉक होगा, कुछ ऐसा ट्रेजर जो पूरी दुनिया को हिला देगा। और रॉजर भी कहता है हम टाइम से पहले आ गए यहाँ पर, काश मैं जॉय बॉय के टाइम पर पैदा हुआ होता। तो मेरा ये सब पास्ट की बातें बताने का कंक्लूजन ये है, नेफरटारी लिली ने जॉय बॉय की हेल्प की होगी One piece को क्रिएट करने में, पर कैसे? तो लिली के पास पॉपो फ्रूट की पावर थी और एडवांस साइंस भी था। तो लिली ने जॉय बॉय का जॉय, अब ये जॉय कुछ भी हो सकता है, अवेकन पावर हो सकते हैं, फीलिंग हो सकती है, या कोई ऐसी इमेजिनेशन जो पूरे वर्ल्ड को चेंज कर सकती है, एनीथिंग कुछ भी हो सकता है। पर इस जॉय में कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट होगा जिसको लिली ने बबल बना के रखा होगा जिसे सिर्फ नेक्स्ट जॉय बॉय ही ऑब्टेन कर पाए। तो जो One piece है वो कुमा की मेमोरी जैसा ही इंटेंजिबल बबल हो सकता है, पर एडवांस लेवल का, जिसमें लिली ने जॉय बॉय का जॉय स्टोर किया होगा। वैसे ये हाफ बेक्ड थ्योरी है, तो क्या पता One piece इससे भी ज्यादा कुछ ऊपर हो सकता है। Anyway, question number three, Shanks is the celestial dragon. Well, इससे रिलेटेड एक न्यू थ्योरी सामने आई है। इससे पहले की सभी थ्योरी तुम्हें ऑलरेडी पता होगी, अगर नहीं पता तो कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि अपने चैनल में शैंक्स से रिलेटेड एक ऐसा वीडियो आएगा जिसमें शैंक्स की हर एक माइन्यूट डिटेल कवर होगी। और हाँ, इस चैनल में न्यू हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Back to the topic, Shanks is the celestial dragon. इससे समझने के लिए चलते हैं पास्ट के चैप्टर में। चैप्टर 444 में white beard and red hair. तो इस चैप्टर में जब शैंक्स अपनी हाकी का फ्लेक्स करते हुए व्हाइट बियर्ड की शिप में आता है, तब व्हाइट बियर्ड कहता है the wound I got from that guy itches whenever I look at your face. मेरे घाव ताजा हो जाते हैं जब भी मैं तेरा चेहरा देखता हूँ। और शैंक्स कहता है तो इधर मत देखना चूतिए। भाई मजाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं बोलता शैंक्स। पर व्हाइट बियर्ड ने जब ये बात बोली थी तब हम सभी को लगा था कि व्हाइट बियर्ड रॉजर की बात कर रहा है, क्योंकि शैंक्स एग्जैक्ट रॉजर के ही जैसा ही है, conqueror haki plus sword user. पर व्हाइट बियर्ड ने जो बात बोली थी वो रॉजर के लिए नहीं बोली थी। ये बात व्हाइट बियर्ड ने होली नाइट का लीडर फिगारलैंड गार्लिंग के लिए बोली थी। और चैप्टर 1086 में reveal हुआ था कि फिगारलैंड गार्लिंग पहले गॉड वैली का रूलर था और One Piece फिल्म रेड में शैंक्स को भी फिगारलैंड फैमिली से बताया था, जिसका मतलब है
तो भोसड़ी के हम हुए प्रिंस।
और celestial Dragon पहले गॉड वैली में भी घुमा फिरा करते थे, तब रॉक्स पायरेट ने गॉड वैली पर अटैक किया था और तब शायद व्हाइट बियर्ड भी था वहां पर और उसकी फाइट फिगारलैंड गार्लिंग से हुई हो। और जिस स्कार की बात व्हाइट बियर्ड कर रहा था वो स्कार फिगारलैंड गार्लिंग ने ही दिया हो और गॉड वैली में ही शैंक्स रॉजर को पेटी में मिला था। तो शायद व्हाइट बियर्ड जानता हो शैंक्स फिगारलैंड गार्लिंग का बेटा है, यानी celestial Dragon है, और शैंक्स का ये चेहरा उसे फिगारलैंड गार्लिंग का याद दिला रहा है। तो आज मैं अपनी प्रेडिक्शन हाकी से ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि शैंक्स celestial Dragon है पक्का, और तुम भी अपनी प्रेडिक्शन हाकी का विचार कमेंट में दे सकते हो। तो जनता का चौथा बड़ा सवाल, क्या ईमू इमॉर्टल है? अगर है तो how Imu become immortal? तो तुम इसे जानने के लिए ऑफ कोर्स ईमू इमॉर्टल है। इसका आंसर सभी ने पहले ही प्रेडिक्ट कर लिया था कि ओप्पो फ्रूट का जो फॉर्मर यूजर था उसी ने ईमू के ऊपर इमॉर्टल यूथ सर्जरी की होगी, जिससे ईमू इमॉर्टल बन गया था। और चैप्टर 1086 में अपना लेडी सिंगम इवांकोव ने भी कह दिया था ईमू इमॉर्टल कैसे बनी। पर मेरा क्वेश्चन ये है, ईवा जिस बुक को पढ़ रही थी क्या वो कुमा की बाइबल वाली बुक थी या कोई और बुक थी? पर तुम कमेंट में जरूर बताना क्या था। और पांचवा सबसे चूतिया सवाल पूछा गया है मुझसे, भाई तुम्हारा डी आई स्टार के साइज क्या है और उसका कलर क्या है? हा हा हा, गुलाबी दिल, गुलाबी दिल, छोटा वाला गुलाबी दिल। भाई मैंने अपना पर्सनल क्वेश्चन पिक करने के लिए कहा था, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम मेरे मोमोनोस्के के बारे में रिसर्च करो। और ये कौन इंसान है जो मेरे मोमोनोस्के के बारे में जानना चाहता है? अब तूने पूछा ही है तो चल बता देता हूँ, मेरा मोमोनोस्के पिंक तो कतई नहीं है। छी यार, अगली बार अच्छे सवाल करना, कम्युनिटी गाइडलाइन का ध्यान रखना। मैं जानता हूँ अपन पायरेट्स हैं, पर पायरेट्स के भी कुछ उसूल होते हैं। तो मैं मिलता हूँ तुमको नेक्स्ट वीडियो में। तुम कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी बातें जरूर करना और शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों को।